असकार, आदाव और सत्रियकाल, नाजरीन हम आप सब का खेरमकदम करते हैं अपने इस लाइव गेम शो कुस गैसी बजा में आज हमारे साथ खेल रही है एक बहुत ही प्यारी दो सहेलियों की जोडी जिनके नाम है तेहमीना रहना और रजनी रहना रहना रहना, कन्फ्यूजन, नो कन्फ्यूजन, दिनी च्वाजली कुनी थोड़ा सा आपको बैग्राउंड देती हूँ, आज जीते वाली जोडी को मिलेंगे पूरे 10 करोर रुपे और प्रोग्राम शुरू होने से पहले हमने इनसे की थी थोड़ी सी बात कि अगर ये यहां से ये 10 करोर रुपे की रकम जीत कर जाते हैं, तो क्या करना चाहेंगे तेहमीन जी ने हमें बताया कि उनका 20 साल का बेटा है, जो पैलेट विक्टिम है, वो उसका इलाज करवाना चाहेंगी और रजनी जी का सन 1990 में उनकी आखों के सामने उनका मकान, पुष्टेनी मकान हबा कदल में जला दिया गया था वो उसे दुबारा बनवाना चाहेंगी और वादी में फिर से रहना चाहेंगी अपने उनी पडोसियों के साथ हम उमीद करते हैं कि यहां से यह रकम जीत कर जाएं और जो इनके सपने हैं वो पूरे हो जाएं उससे पहले आपको देती हूं मैं थोड़े से रूल्स के पार में इंफर्मेशन कुछ सवालों के इनको आप्शन दिये जाएंगे और कुछ सवालों में हम इनसे सीधे जवाब की उमीद रखते हैं सही जवाब देने पर मैं इशारा करूँगी इस रण कांगर की तरफ सही जवाब और अगर गलत जवाब हो तो तेल गव वाश मैं जो वमेद की वाश पैनने ज़रत तो यह सुछव सिर्फ पुराण कांगर आगे चलते हैं गेम का पहला सवाल पहला सवाल कुछ इस तरह से है रेना वन रेना टो आर यू रेडी यास दे लुक हैपी एंड रेडी बोथ गौटनुक सवाल बहुत कांफिटन नजर आते हैं आपके आप जवाब जानते हैं जवाब क्या है ओप्शन टी टावल वाला मीड सही जवाब राइन कांगर आगे बढ़ते हुए अकसर यह बच्चन चो एक्जाम उक रिजल्ट आसान तातमाज क्यात कितकन चे तीन्ज माज तिमन पर तानस गसान आप्शन ए या पार्या किन अपार आप्शन बी या जथा किन पजार आप्शन सी आई शू आप्शन डी क्यासर दर्बसुन चलुन द्राव नौन काफी खुश नजर आ रही है रहना वन और रहना टू क्योंकि कश्मीर में ऐसा कोई बच्चा नहीं है जिसकी माँ ने उस पे एक्जाम रिजल्ट पे तनस ना किया हो जवाब इन्होंने दिया है ऑप्शन डी क्यासर दर्बसुन चलुन द्राव नौन राइन कांगर सही जवाब आगे बढ़ते हुए सवाल नंबर तीन की तरफ फोजस म्यूल के वाकत ब्रोंट वादी मंस आख फ्यार तेमिस क्या थोक नाब आप्शन ए खुटी आप्शन बी खबर कती आप्शन सी सुकती आप्शन डी यती हम्म इम दोनवे बेनिजन पे क्या थान्च सैतस कन्फ्यूजन है टेक यूर टाइम बेकार अस्त्रेकार आश्चुवार है वाकत टेक यूर टाइम मगर मिश बासान तो नीरवन क्यूंकि औरतों में बहुत हिम्मत होती है आगे पढ़ने की हां क्या मसला है ओ कन्फ्यूजन यह मन जो कन्फ्यूजन का समस्चूत है कन्फ्यूजन मन तो मेरा कर रहा है आपके साथ थोड़ी चीटिंग करूं मगर न इसलाइब शायद म्यूली मन जवाब क्या जवाब चो आप्शन डी यह ती जवाब दुरुस्त है राइक आंगर रहना वन और रहना टू मुझे बहुत खुशी हो रहे है आपको यह बताते होई कि अभी तक आपने बहुत अच्छा खेला है बहुत ही उंदा आपने खेला है अगला सवाल यहाद सवाल अच्छी क्रियेटिविटी ही नंबर सिर्फ यूता जाद क्रियेटिव तुहूंद जवाब आसे त्यूता जान बननो ते चांसे यहाद गेम असमस ब्रोट पाक नखाद अगर ना आईस तुहूंद जवाब खोशकोर याद क्रियेटिव बास है मैं शी अपस सवाल सुनिये जब आप बच्चे थे और पुफी के गर रात को रुकने की जिद करते थे तो आपकी मेमी आपको कैसे इमोशनल ब्लैक मेल करती थी हम जाना चाहते हैं कि वो आपको क्या कहती थी आप हमें अपना एक्जेम्पल भी दे सकते हैं चूकि आप दोनों माएं हैं तो आप जितना क्रियेटिव हो सकती हैं उतना हो जाएए आप दोनों को एक एक लड़का है मुझे यकीन है उन्होंने जरूर आपके साथ कभी ऐसी जिद की होगी या अगर आपको अपने बच्पन का कुछ याद आता है तो वो हमारी नाजरेन को बताएं और उस गेम में अपनी चांसेज और अच्छे कीजिए टेक यूर टाइम बैकार अस्त्रेकार अच्छो वाकती वाकत दोनों रहना वन और रहना टू मुस्कुराती हुई नजर आ रही हैं लगता है इनको जवाब मिल गया कैसे तयार चो ओ यमची तयार क्या चो जवाब राजसवभा गरपक माजखेई हूंत ब्रोर माइग गॉडड क्या जवाब दिया है आपने रॉइन कांग बहुत अच्छे बहुत अच्छे थायकर वस बे इमोशनल मतलब आप डेप्ट देखिये माजखेई हूंत ब्रोर इस हाइट्स ओफ इमोशनल ब्लैक मेल आगे बढ़ते हूए गेम 38 सेठा 30 जेनरल नॉलिज का सवाल है काफी ज्यादा मगर चूंकि आफ खुद खवातीन है मुझे उमीद है आफ को इस सवाल का जवाब मालूम होगा आईए सवाल पढ़ते हैं पैनिस बाबस या मलिस या फादर सबस क्या छे मॉडरन कोरे वनन ज्याद पसंद करान डैड़ी हाकिन पापा तो क्या है जे मॉडरन लड़कियां अपने फादर साब को क्या बोलना ज्यादा पसंद करती हैं पापा या डैड़ी और क्यूं दोनों बेहने फिर से मुस्कुराती हुई मुझे लगता है इनको अपने बच्पन की याद आ गई जे आपके पास जवाब है जी हा नाजरीन इनके पास जवाब है और वो जवाब है डैड़ी जवाब दुरुस्त है राइन कांगर तो क्या है जी बहुत ही इंटरेस्टिंग इसका जवाब है क्योंकि पापा बोलने पर लड़कियों की लिप्स्टिक खराब हो जाती है लेकिन डैड़ी बोलने पर ऐसा नहीं होता इसलिए MODERN लड़कियां ज्यादा तर अपने वालिद सहाब को अपने फादर सहाब को डैड़ी कहना पसंद करती है बहुत ही अच्छा और उम्दा खेल रही है आप दोनों बेहने मुझे बहुत खुशी हो रही है आपको वहाँ इस सीट पे टिके हुए देख कर बढ़ते हैं नाजरीन अपने अगले सवाल की तरफ क्या रहना वन एंड रहना टू है तयार? जी हां काफी confident नाजर आ रही है मुझे confident ओरतों को देख के बहुत खुशी होती है अगला सवाल कशीर मन्स काथ एरिया हसमाच सारी खुद ज्याद जहीन लूग Of course hands down रहना वारी बहुत सवाल बहुत अच्छा जवाब दिया आपने जवाब दुरुस्त है रान कागर बहुत खुशी हो रही है मुझे आपकी इस जहनियत को देख कर नाजलीन अब वक्त आचला है आपसे बात करने का हम आपकी राय जानना चाहते हैं मैं चुबासान आफ सबने पहले तो मैं आपसे ये पूछू आफ सबने Newton's Laws तो पड़े ही होंगे हम सारे बच्चों ने Newton's Law अपने स्कूल में पड़े होंगे मैं चुबासान ये Newton चो ओसमूद कशूर क्या है कि समसारस में ची यीड फ्रूट यीड सबजी ची आल ची वांगन ची फ्रूटन मांची दाच ची बम चूंट चू टांग ची बब गोश चू एम इसके प्यों कालस पेट सिरिफ चूंट थी हमें अपनी राय जरूर बताएं आफ हमको वाटस एप कर सकते हैं 0000 पर हमको आफ के वाटस एप का इंतिजार रहेगा मिलते हैं एक चपात के बाद कोशर को बलाए सुच लोईर पेट सौरूप तयारान और यहां सेब तो अपनी पाग का ही है आगे बढ़ते हुए अगला सवाल अब हमारे पास काफी कम सवाल बचे हैं अगला सवाल यह मिस दंद कमजोर्च आसान अगर सु याक चीज कें चाहिए ते मिस क्या चु दंदन लगान A. नार बशर B. टपाल माजर C. ट्राठ D. सवाल Confusion, बेञ confusion काज माज छूते confusion Trat त शुसर अच्छा अच्छा यह confusion है कि बन समझी किya is की Trat शुसर सी बना नादर मन्च Trat हिश हाइ पेईu Trat M is Trat You take your time like I said खुशी की लहर लगता है इनको सही जवाब मिल गया आप्शन डी सुसर बिलकुल सही जवाब अब एक और सवाल है इस सवाल के साथ आप सब रिलेट करेंगे लेकिन एक बात बता दूँ इस सवाल में आपको सिरफ तीन आप्शन मिलेंगे काफी खुश नजर आ रहे हैं दोनों बेहने लगता है इनको पहले ही जवाब पता है क्या मैंने ठीक अंदाजा लगाया वह बहुत अच्छे हमें भी जवाब बताईए आप्शन सी सारनी गवा किन असी योद गव जवाब दुरुस्त है राइनी कांग